दर्शको अयोध्या राम जन्मभुमी की लडाई कई दशकों से चली आ रही है जिसने की इतियास के पन्नों पर ऐसे कई किस्से लिख दिये जो वाकई में सामाने वेक्ति के रोंग टिखड़े कर देंगे आई डालते हैं एक नजर राम जन्मभुमी के संगर्श में इतियास पर 1853 में इस जगह के आसपास पहली बार दंगे हुए लेकिन असल संगर्श तो 1950 में शुरू हुआ जिसके बाद तो इस संगर्श ने एक सांप्रदाईक विवाद की शक्ल लेली जिसके बाद पूरे मजजित परिसर को विवादिस्तान मान कर ताला लगा दिया गया दरसल साल 1950 से असली विवाद शुरू हुआ जब 23 दिसंबर 1950 को भगवान राम की मूर्तिया मजजित में पाई गए हिंदू का कहना था कि भगवान राम प्रकट हुए है जबकि मुसल्मानों ने आरोप लगाया कि किसी ने रात में चुपचाप मूर्तिया वहार रग दी यूपी सरकार ने मुर्तिया हटाने का आदे दिया लेकिन जिला मैजिस्ट्रेट डियम के के नायर ने दंगो और हिंदू की भावनाओं को भड़कने के डर से इस आदेश को पूरा करने में असमर्था जताए सरकार ने इसे विवादि धाचा मान कर ताला लगवा दिया और साल 1950 में वैजबाद सिविल कोट में दो अरजी दाखिल की गए इसमें एक राम लला की पूजा की इजाज़त और दूसरे में विवादि धाचे में भगवान राम की मुर्ति रखे रहने की इजाज़त मांग 1884 में विवादि धाचे की जगह मंदिर बनाने के लिए विश्व हिंदु परिशद ने एक कमिटी गठित के जिनके प्रयाद जारी थे उसी बीच यूसी पांडे की याचिका पर पैज़ाबाद के जिलाज़ज के अम पांडे ने एक परवरी 1986 को हिंदू को पूजा करने क जाज़ब देते हुए धाचे पर से ताला हटाने का देश दिया दैशको 90 के दशक में सब को छंचोर देनी वाली घटना 6 दिसंबर 1922 को घटी जिसकी चलती ततकारी मुख्यमंत्री कल्यान सिंग को मुख्यमंत्री पर्द का राजी नामा भी देना पड़ा था दरसल लाखों की संख्या में मौचोर कारस्यों को समेथ दुसरे हिंदू संकटनों के लाखों कारी करताओं ने विवाधी धाचे 6 दिसंबर 1992 में किरा दिया जिसके बाद देश भर में साम्रताई दंगे भड़के गए जिनमें 2000 से ज्यादा लोग मारी गए वही 2002 में हिंदू कारी करताओं को लेकर जारी ट्रेन में गोधा में आग लगाती गई जिसमें 58 लोगों की मौत हो गई इसके वज़ा से गुजरात में दंगे में 2000 से जाता लोग मारे गए हैं मही 2002 में 27 वरवरी 2002 को गजरात में सीद गोधरा शहर में एक कार सिरकों से भरी रिल काड़ी में मुस्लिन समुदायद परा आग लगाने से 90 यात्री बारिक है जिनमें आधिकांश लोग हिंदू समास से थी जिसके नतीचे में गजरात में 2002 की दंगे वे हैं केंडिय भाती सरकार परा नियुक्ति एक जाज कमिशन का ख्याल था कि आग दुर्खट ना थी लेकिन आगे चलकर यह कमिशन अर्स विदानी खोशित क्या गया था 28 फरवरी 2002 तक 31 लोग आल शनी दंगा और लुटपार के आरोफ में गिरत आरके गए वही साल 2010 में इलाबाद हाई कोट ने अपने फैसले में विवादी स्थल को सुने वर्ब बोर्ट रामलिला विराश्मान और निर्वही अखाडा के पीच तीन बराबर हिस्वे बाटने क अधिश दिया गए साल 2011 में सुप्रीम कोट ने अयुद्या विवाद पर इलाबाद हाई कोट की फैसले पर रूख लगाए गई वही साल 2017 में सुप्रीम कोट ने आउटा कोट सेटल्मेंट का आवार किया वही पूरी कानूनी लडाई के बाद आखिरकार 2019 को अयुद्या भ के पाच जजो की बेंच ने राम मंदिर के पक्ष में फैसला सुनाया जहां दो दशमलव साथ साथ एकड जमीन हिंदु पक्ष को मिली तो वही मज़ित के लिए अलग से पाच एकड जमीन मुहया कराने का आदेश दिया गया और 25 मार्ज 2020 को तक्रिवन 28 साल के बाद राम ल भागवत, यूपी के सियम, योगी आधितनात और साधू संतों समेथ 175 लोगों को न्योता इस समय दिया गया अयोध्या पहुचकर हुनमान गड़ी में सबसे पहले पीम मोदी ने दर्शन किया और राम मंदिर के भूम प्रान प्रतिष्ठा के आमंत्रन के संभन में तो कही मंदिर निर्मान के मुद्दे पर काफी प्रतिक्रियाय देखने को मिल रही है भाजपा इसे उपलब्धी के तौर पर बता रही है तो विपक्ष इसे भाजपा का पॉलिटिकल स्टेंट बता रही है उधर बिजीपी का कहना है कि राम मंदिर निर्मान राजनीती का विशय नहीं है यहाँ एक स्वपन के साकार होने जैसा है 500 वर्षों की लंबी प्रतिक्षा के बाद प्रभू रामलला अपने भव्य मंदिर में विराज रहे है यह बहुत ही प्रसनता का विशय है अगर इस फिर दी वोड डिखाई देते थे या हिंदूों के भीतर वे भाजन करते थे तो आज इनको फीडा क्यों हो रही है बीजेपी प्रवक्ता राकिश्त्रिपाटी ने कहा कि बीजेपी का जो पहले स्टैंड था आज भी उसी स्टैंड के साथ खड़े है तो वही समाजवादी पार्टी का कहना है कि बीजेपी हमेशा धर्म की राजनेती करके आई है मज़भ के नाम पर फायदा उठाना बीजेपी का पुराना तरीका है हिंदू मुसलिम अजान भजन किर्टन जैसे मुद्दों पर बीजेपी बोट मांगती है सपाप्रवक्ता पकरूल हसन चान ने क रहा कि राम मंदिर का निर्मान सुप्रिम कोड के आदेश के बाद हो रहा है इसलिए प्रान प्रतिष्टा कारेकरम से बीजेपी का कोई लेना देना रही है लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा है जैसे बीजेपी नहीं राम मंदिर को बनवाया है बीजेपी इसका पूरा लेना चाहती है सपा प्रवक्ता ने कहा कि बीजेपी चाहे जितना लाब लेने का प्रयास करें लेकिन जंता पोच रही है 2014 में रोजगार देने किसानों की आय दुगनी करने और महेंगाई कम करने का वादा किया था उन वादों का क्या हुआ ऐसा सवाल भी उन्हें उपस्थित किया वही कॉंग्रेस प्रवक्ता अंशु अवस्ती ने कहा कि जंता के हर मुद्धे पर मोधी सरकार विफल खोच चुकी है नौजवानों को रोजगार नहीं मिला, किसानों को उनकी फसल के दाम नहीं मिल रहे आमा आदमी महेंगाय से परेशान है यह सबी मुद्धे आगामी चुनाओं में मोधी सरकार पर भारी पढ़ने वाले है कॉंग्रिस प्रवक्ता ने कहा कि जनता को छलने वाले जनता के मुद्दों से धान भटकाने के लिए राम मंदिर का सहारा ले रही है लेकिन इस देश का नौजवान किसान आमात्मी दोहजार चुबिस के चुनाव में अपने विकास के मुल मुद्दों पर मोजी सरकार से सवाल करते हुए वोट करनी जा रहा है ऐसी सम्मिश्र प्रतिक्रिया भी राम मंदिर के मुद्दे पर देखने को मिल रही है